So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम कुछ मल्टीपल स्टॉक्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर सेल के बारे में हम डिस्कस करेंगे, साथ ही GAIL, TATA STEEL और वेदांता जैसे स्टॉक को इस वीडियो में हम देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस होने वाली हैं, इनके चार्ट, इनके टारगेट्स हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँगा, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हो तो कर लेना, जहाँ पर आपको बैंक निफ्टी निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है। वीडियो की शुरुआत हम करने वाले हैं steel authority of India limited के साथ। यहाँ पर अगर आप देखोगे 99.50 रुपीज़ के राउंड स्टॉक में यहाँ पर हमें क्लोजिंग देखने को मिल जाती है। वही अगर आप देखो तो स्टॉक यहाँ पर 20 पैसे तक की एक बढ़त हमें यहाँ पर दिखाता हुआ नजर आ रहा है। 0.20% के बेसिस पे ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। पिछले कुछ टाइम से अगर हम देखें लास्ट यहाँ पर 4 तारीख से लेके यहाँ पर अगर बात कर ले 4 तारीख से लेके अगर हम बात कर ले 7 तारीख तक की तो 5 रुपये ये स्टॉक गिर चुका था, बट आज हमें हल्की फुल्की बढ़त स्टॉक में देखने को मिली। वही अगर हम देखें तो स्टॉक ऑलरेडी आज 2 रुपये तक बढ़ चुका था, बट वही अगर हम देखें तो बाद में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस देखने को स्टॉक में हमें मिले हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो न्यूज़ की अगर बात कर ले तो कोई भी न्यूज़ यहाँ पर हमें नहीं नज़र आ रही। वही अगर हम बात कर ले इसके लेवल्स की तो लेवल्स इंपॉर्टेंट है। लेवल्स में काफ़ी कुछ चीज़ें मैं डिस्कस यहाँ पर करने वाला हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो जो ट्रेड लाइन हमने पहले डिस्कस की थी उस ट्रेड लाइन से यहाँ पर इसने आज लिया है रिजेक्शन। वही अगर हम देखें तो हमने कुछ यहाँ पर लेवल्स डिस्कस किए थे पहले भी, तो उसमें हमने बताया था कि ऊपर से अगर आप देखो तो सेल में रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है और यहाँ से रिजेक्शन है। और वही अगर हम देखें इन रिजेक्शंस के बावजूद यहाँ पर सपोर्ट भी हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा था। बट हमने कहा था कि अगर ये इस पर्टिकुलर रेंज को, इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ पर एक फॉल आ सकता है। एग्जैक्टली वो चीज़ हमें देखने को मिली भी। स्टॉक में यहाँ पर आया एक फॉल। जैसे ही यहाँ पर अगर आप देखोगे, जैसे ही यहाँ पर ब्रेकडाउन मिला तो वैसे ही गिरावट हमें नज़र आई है। और कल भी मैंने बताया था कि यहाँ पर ये सस्टेन करने की कोशिश करेगा और हमें लग रहा था कि यहाँ पर ये सस्टेन कल ही कर जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। आज भी इसमें गिरावट आई और आज अगर देखो तो आज ही इसने यहाँ पर सस्टेन किया है और इस रेंज से गिरावट रही है। बट ऊपर के लिए मैंने एक चीज़ कही थी कि अगर आप पॉजिटिव रहना चाहते हो इसमें तो ऊपर की जो ये ट्रेड लाइन है जहाँ से हमें रिजेक्शन मिले हैं, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन से जहाँ पर हमें रिजेक्शन मिले हैं, इस ट्रेड लाइन को ब्रेक होने का वेट करना। इस ट्रेड लाइन को अगर ये ब्रेक कर देता है तो आप पॉजिटिव रह सकते हो, क्योंकि अगर इस ट्रेड लाइन को ये ब्रेक कर देता तो यहाँ से अच्छे रिटर्न, तगड़े रिटर्न हमें देखने को मिल सकते थे, बट ऐसा नहीं हुआ। बट यहाँ पर मैंने एक चीज़ कही थी कि अगर आपको बाइंग करना ही है तो आप वेट करो इस पर्टिकुलर लेवल पे, जब तक ये नहीं आ जाता तब तक आपको बाइंग की ओर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
सेल के लिए। तो कैसे तो मैं बताऊंगा, बट उससे पहले एक चीज़ ध्यान रखो कि यहाँ से सस्टेन करके यहाँ तक आ सकता है। तो अब बात कर लेते हैं ये वाली रेंज, ए वाली जो रेंज है ए इतनी ज़्यादा क्यों इंपॉर्टेंट है, तो उसे हम देखेंगे एक बड़े टाइम फ्रेम पर। तो बड़े टाइम फ्रेम पर हम बात कर लेते हैं पहले डे वन के टाइम फ्रेम पर। तो डे वन के टाइम फ्रेम पर आपको ये चीज़ें समझ में आएगी। तो यहाँ पर बिल्कुल डे वन टाइम फ्रेम पर हम आ गए हैं और डे वन टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो स्टॉक में यहाँ से हमें मिल रहा है एक रिजेक्शन, यहाँ से हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ से भी अगर आप देखोगे तो रिजेक्शन है, नीचे से अगर आप देखो सपोर्ट है, सपोर्ट, फिर सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया। तो ऊपर से अगर आप देखो तो रिजेक्शन देखने को मिल जाता है, नीचे से अगर आप देखो तो एक सपोर्ट हमें देखने को मिल जाता है। तो बिल्कुल एक proper upside down momentum stock में देखने को मिला था। उसके बाद यहाँ पर मिला एक शानदार ब्रेकआउट, स्टॉक में जैसे ही ब्रेकआउट मिला एक अच्छी बढ़त रही। तो यहाँ पर सस्टेन करके ये शेयर बिल्कुल ऊपर की ओर जा सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में जो ये 95 96 का जो लेवल है, ये लेवल काफ़ी ज़्यादा है इम्पोर्टेंट। तो यहाँ पर ये सपोर्ट लेके ऊपर की ओर के तगड़े रिटर्न हमें दे सकता है, एक शानदार रैली स्टॉक में हमें देखने को मिल सकती है। तो इसलिए मैं बोल रहा था कि अगर आपको बाइंग की ओर जाना चाहिए तो थोड़ा वेट कर लो, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे आता है तो बिल्कुल आप बाई की ओर जा सकते हो। सो यहाँ पर सेल की हमने बात कर ली, अब बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा गेल। तो गेल में यहाँ पर एक शानदार बढ़त आज देखने को मिली। कल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस की थी गेल इंडिया लिमिटेड को लेकर और आज हमें एक अच्छी बढ़त देखने को मिली हुई है। स्टॉक 125.10 के अराउंड ओपन हुआ था, 127.40 के अराउंड बढ़त भी रही, यानी दो रुपये ढाई रुपये तक तो ये ईजी तरीके से बढ़ गया था। बट उसके बाद अगर आप देखोगे तो स्टॉक में नौ बज के पैंतीस मिनट के बाद एक गिरावट आई और एक गिरावट में अगर आप देखो यहाँ से स्टॉक गिरना स्टार्ट हुआ, लगभग ए शेयर दो रुपये से दो रुपये तक गिर चुका था। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखो तो बारह बजे के बाद इसमें फिर से एक बढ़त आई, फिर उसके बाद इसने अच्छी रिकवरी यहाँ पर बता दी। ओवरऑल स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिए हैं। पिछले पाँच दिन की भी अगर बात कर ले तो नौ रुपये दस पैसे की एक शानदार बढ़त इसने बताई है। इसके लेवल्स इंपॉर्टेंट है तो लेवल्स को हम डिस्कस करेंगे, बट पहले सर्च कर लेते हैं गेल इंडिया लिमिटेड। तो गेल इंडिया लिमिटेड को यहाँ पर हमने सर्च कर लिया है, अब देखते हैं इसके लेवल्स। तो यहाँ पर कल हमने कुछ चीज़ें डिस्कस की थी, फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पर मैंने कुछ लेवल्स आपके साथ शेयर किए थे और उन लेवल्स के बेसिस पे मैंने क्लियरली कह दिया था कि अगर ऊपर का लेवल ब्रेक होता है तो शानदार बढ़त हमें देखने को मिलेगी और एग्जैक्टली आज वो बढ़त हमें देखने को मिली भी। स्टॉक में पहले यहाँ से रिजेक्शन था, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, तो एक प्रॉपर रिजेक्शन लेवल यहाँ पर बना था और यहाँ से बिल्कुल आप देखोगे तो इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे सपोर्ट भी ले रहा था। तो एक चीज़ मैंने कही थी कि इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ये ब्रेक करता है तो अच्छी बढ़त आएगी और ब्रेक हमें ब्रेकआउट हमें मिला भी। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने एक अच्छी बढ़त बताई, फिर स्टॉक यहाँ पर आया सस्टेन करने और सस्टेन करने के बाद फिर बढ़त, यानी कल भी इस पर्टिकुलर लेवल से ऊपर की ओर जाने की कोशिश करेगा, बट यहाँ पर इस लेवल का भी आपको ध्यान रखना है। कौन से लेवल का, तो ऊपर अगर देखें तो ए लेवल ब्रेक होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक ये रेंज ब्रेक नहीं होती तब तक यहाँ पर आप ऊपर की ओर मत जाना अगर आपने आज बाय नहीं किया है तो। और नीचे से इस ट्रेड लाइन को भी ध्यान में आप रख सकते हो, ये ट्रेड लाइन भी इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बिल्कुल एक प्रॉपर लेवल यहाँ पर बना है। ऊपर का ए रेंज अगर ब्रेक होती है तो स्टॉक में और बड़ी बढ़त देखने को हमें मिल सकती है। तो देखना होगा कल क्या होता है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। जो नेक्स्ट स्टॉक हमारा होने वाला है वो है Tata steel limited. Tata steel limited में कल अच्छी बढ़त रही और आज अगर देखिए तो 50 पैसे तक की ही बढ़त हमें देखने को मिली है। मार्केट इतना बड़ा बट टाटा स्टील में ज़्यादा बढ़त आज नहीं देखने को मिली। स्टॉक ने यहाँ पर अगर आप देखो one thirty point ten rupees के अराउंड तक की क्लोजिंग दी है। और वही अगर बात कर ले न्यूज़ की तो कोई भी न्यूज़ यहाँ पर टाटा स्टील में हमें नहीं देखने को मिलती है। वही अब बात कर लेते हैं लेवल्स की। तो लेवल्स कल काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की थी, तो आज देख लेते हैं क्या लेवल्स इसमें क्रिएट हो रहे हैं। टाटा स्टील हमने कर लिया है सर्च, तो यहाँ पर हम आ गए हैं इसके लेवल्स के ऊपर। तो इसमें मैंने कल एक चीज़ कही थी कि यहाँ पे स्टॉक में नीचे से सपोर्ट तो है, इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड सपोर्ट तो है, बट ऊपर से जब तक ये इस ट्रेड लाइन को अब यहाँ पर ब्रेक नहीं करता तब तक आप पॉजिटिव मत रहना। अगर आप बाइंग करना ही चाहते हो तो इस लेवल के अराउंड जाने की कोशिश करेगा। आज पूरी कोशिश इसमें की गई है और लग रहा था कि ऊपर की ओर जाएगा बट पूरी तरीके से नहीं जा पाया। तो यहाँ पे कल के लिए आप इसमें क्या चीज़ प्लान कर सकते हो, तो कल के लिए यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नीचे से बिल्कुल इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पर इस ट्रेड लाइन को आपको ध्यान में रखना है और ऊपर से इस ट्रेड लाइन को ध्यान में रखना है। ऊपर अगर ऊपर की ट्रेड लाइन ब्रेक होती है तो ऊपर के लिए जा सकते हो, नीचे की ट्रेड लाइन ब्रेक होती है तो यहाँ पर एक गिरावट आ सकती है। गिरावट के पीछे का रीज़न है एक गैप डाउन या सॉरी गैप अप। ये जो गैप अप हुआ था इस गैप को फील करना भी बाकी है, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि थोड़ा आपको वेट करना है, बीच में मत फंसना, क्योंकि अगर बाय कर लिया तो आप फंस सकते हो, क्योंकि इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को अगर कल इसने ब्रेक कर दिया, कल एक डिसाइडिंग डे हो सकता है, कल ब्रेक अगर इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को कर दिया तो यहाँ से इस गैप को फील करने की यहाँ पर टाटा स्टील की ओर से पूरी कोशिश हो सकती है, क्योंकि इस ट्रेड लाइन को मैं यहाँ से भी बनाऊँ तो बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, बिल्कुल यहाँ से एक ब्रेकडाउन का चांसेस हमें बढ़ जाते हैं। तो देखना होगा कल क्या होता है। तो अब बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। जो नेक्स्ट स्टॉक हमारा होने वाला है वो है Vedanta limited. So Vedanta limited की अगर बात कर ले तो स्टॉक में कल हल्की सी बढ़त देखने को मिली थी, बट आज अगर देखिए तो स्टॉक में हमें दिखाई दे रही है एक गिरावट।
स्टॉक अगर देखा जाए तो दो रुपये जीरो पाँच पैसे के अराउंड तक की गिरावट यहाँ पर बताता हुआ नजर आ रहा है। Zero point eighty five percent के बेसिस पे स्टॉक में यहाँ पर गिरावट रही है। Two two hundred and thirty nine point thirty rupees के अराउंड अगर आप देखते हो तो शेयर में यहाँ से हमें एक क्लोजिंग भी देखने को मिलती है। यहाँ पर अगर देखें तो कल एक न्यूज़ यहाँ पर आई थी, यहाँ पर जो कंपनी है उसने एक ऑर्डर भी बेक किया था। तो यहाँ पर जो कंपनी है वो जाम्बिया की है। पर आज की अगर न्यूज़ में की मैं बात कर लूँ, आज भी एक न्यूज़ यहाँ पर आ रही है। Three thousand five hundred and twenty four crore to fifty three thousand three hundred and twenty crore order book company backed order, एक minute guys, order worth six hundred and twenty five crore from Hindustan Zinc and Vedanta Limited. तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक कंपनी है जिसने यहाँ पर बिल्कुल एक ऑर्डर बेक किया है हिंदुस्तान और वेदांता के साथ। यहाँ पर अगर देखें तो ये कौन सी कंपनी है मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा, बट यहाँ पर अगर देखें एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि वेदांता और हिंदुस्तान जिंक की ओर से एक ऑर्डर दिया गया है किसी कंपनी को, तो यही चीज़ हमें अच्छी देखने को मिल रही है। यहाँ पर वेदांता के लेवल्स को अब हम डिस्कस कर लेते हैं। वेदांता के लेवल्स इंपॉर्टेंट है तो उसे भी हम देख लेते हैं। तो वेदांता लिमिटेड सर्च कर लेते हैं गाइस। तो बिल्कुल यहाँ पर वेदांता लिमिटेड के लेवल्स के ऊपर हम आ गए हैं और अभी भी हमने स्ट्रेट लाइन के बारे स्ट्रेट लाइन को हम डिस्कस करेंगे। तो कल एक चीज़ मैंने कही थी कि यहाँ से स्टॉक में नीचे अगर एक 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 सपोर्ट लेवल है, एक सपोर्ट लेवल है जहाँ पर ये पहले भी सपोर्ट लेके गया था ऊपर, और यहाँ पर एक चीज़ मैंने कही थी कि ये इस पर्टिकुलर रेंज को अगर ब्रेक करता है तो एक फॉल आ सकता है। तो आज वो चीज़ हमें देखने को मिल भी गई। यहाँ पर फॉल आया बट ज़्यादा नहीं, एक रिवर्सल आ गया और यहाँ से एक बढ़त आ सकती है। जैसे मैंने वो न्यूज़ के बारे में बताया, उस न्यूज़ का इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ा। तो कल के लिए यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो, कल एक अच्छी बढ़त आ सकती है। इस न्यूज़ का क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है कल देखना होगा। अब बट यहाँ पर लग रहा है कि पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है, तो ऊपर आप कुछ लेवल्स का ध्यान रखो, फिर उसके हिसाब से आप इसमें ट्रेड की ओर जा सकते हो। तो यहाँ पर बिल्कुल ऊपर से यहाँ से रिजेक्शन लेवल है, नीचे से अगर आप देखो तो एक सपोर्ट भी हमें देखने को मिलता है। नीचे से आप देखो बिल्कुल सपोर्ट है, ऊपर से आप देखो बिल्कुल रिजेक्शन है, अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। ऊपर अगर ए लेवल ब्रेक होता है तो अच्छी बढ़त आएगी, नीचे अगर ब्रेक डाउन आता है तो एक बड़ा फॉल भी हमें देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर काफ़ी जो चार शेयर्स हमने डिस्कस किए उनको लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और कोई भी शेयर में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एक बार आपको एनालिसिस कर लेना।